चलो आज की ये छोटी सी कहानी से कुछ सीखते हैं। कहानी का शीर्षक है, सबको प्रसन्न रखना मुश्किल है। एक किसान के पास एक टट्टू था। एक दिन वह अपने बेटे को साथ लेकर टट्टू बेचने के लिए मेले की ओर चला। मज़े की बात यह थी कि किसान पैदल चल रहा था, किसान का बेटा भी पैदल चल रहा था। कुछ दूर जाने पर उन्हें तीन चार लड़के मिले जो मेले से लौट रहे थे। किसान और उसके बेटे को पैदल चलते देखकर वो लड़कों में से एक ने अपने साथियों से हंसते हंसते कहा, ओह कितने बुद्धू है ये दोनों, खुद पैदल चल रहे हैं और टट्टू को खाली लिए जा रहे हैं, चाहे तो मज़े से टट्टू पर चढ़कर मेले से जा सकते हैं। तुमने और भी कहीं देखे हैं क्या ऐसे बुद्धू? लड़के की ये बातें सुनकर किसान ने अपने बेटे को टट्टू पर बिठा दिया और वह खुद टट्टू को हाँकता हुआ उसके पीछे पीछे चलने लगे। एक बूढ़ा आग बबूला होकर किसान के बेटे से बोला, अरे मूर्ख, नीचे उतर, जवान हो, तगड़ा है, फिर भी मज़े से टट्टू पर लदा है और बेचारे बूढ़ा बाप पैदल चल रहा है, तुझे शर्म नहीं मालूम होती क्या? चल उतर नीचे, टट्टू पर बाप को सवार होने दे। यह सुनते ही किसान का बेटा टट्टू से नीचे उतर पड़ा। अपने पिता से बोलने लगा, बूढ़ा बाप ठीक ही कहते हैं, टट्टू पर आप सवार हो जाइए। बस किसान टट्टू पर बैठ गया और और बेटा उसके पीछे पीछे पैदल चलने लगा। थोड़ा आगे बढ़ने पर उन्हें कुछ स्त्रियां मिली जो अपने बच्चों को मेला दिखा कर लौट रही थी। उनमें से एक स्त्री अपनी किसी साथी से बोली, देख तो बहन, ये बूढ़ा कितना निर्दयी है, इसमें शर्म जैसा कुछ है नहीं लग रहा। ये तो बड़े मज़े से टट्टू पर सवार है और बेटे को ऐसे धूप में पैदल घसीट रहा है। हाय हाय, टट्टू के पीछे दौड़ते दौड़ते बेचारे लड़के का मुंह किस तरह सूख गया है। अब किसान क्या करता, अपने बेटे से कहा, आ तू भी मेरे पीछे सवार हो जा। बेटा फौरन बाप के पीछे सवार हो गया। इस प्रकार दोनों बाप बेटा टट्टू पर आगे बढ़ ही रहे थे। इतने में बाबा जी मिले जो उनको आंखें फाड़ कर घूर रहे थे। फिर मुंह बनाकर बोले, अरे भाई क्या बात है, ये किसका टट्टू पकड़ लाए? किसान ने उत्तर दिया, टट्टू तो बाबा जी हमारा है। बाबा जी बिगड़ के बोले, यह टट्टू तुम्हारा है, शर्म नहीं आती जब तुम दोनों इस तरह इस पर लदे हो, इसके जान ले लोगे क्या? कौन मानेगा कि टट्टू तुम्हारा है? इस पर किसान बेटा सहित टट्टू से नीचे उतर जाना पड़ा और उसने बाबा जी से पूछा, बताइए अब हम लोग क्या करें? बाबा जी ने उत्तर दिया, सीधी सी बात है, जिस तरह तुम इस पर लटक कर आए हो उसी तरह उसे अपने कंधों पर लाद कर ले जाओ, तो हमें भी जाने के टट्टू तुम्हारा है। यह कहकर बाबा जी तो लंबे हुए, मुसीबत में पड़ गए वो दोनों बाप बेटे।
उन्होंने पहले तो टट्टू के चारों पैर रस्सी से कसकर बांधे और उनके बीच में से एक मजबूत लकड़ी डाल दी। इसके बाद वे उसी लकड़ी के सहारे टट्टू को अपने कंधों पर लादकर आगे बढ़े। टट्टू इससे कष्ट में पड़ा तो ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगा। रास्ते में एक नदी पड़ती जिस पर पुल बना हुआ था। उस पुल पर काफ़ी जमावड़ा भी था, लोग वहाँ पे काफ़ी हाजिर भी थे। जब उन्होंने देखा कि दो आदमी लकड़ी के सहारे जिंदा टट्टू को अपने कंधे पर लादे चले आ रहे हैं तो वे बहुत चकराए। फिर बस उन्हीं की ओर दौड़ पड़े और लगे ज़ोर से तालियां पीटने। लोगों की यह शोर गुलाब शोरगुल सुना तो टट्टू और भी भड़का और लगा जान तोड़कर चटपटाने। इसी के बीच रस्सी टूट गई और टट्टू नीचे गिरा और वह धम से पुल के नीचे नदी में आ गिरे और गिरते ही मर गया। बेचारा किसान वही पुल पर माथा ताम कर बैठ गया और आंसू बहते बहाते कहने लगा, हाय हाय, मैंने तो सबको प्रसन्न रखना चाहा परंतु कोई प्रसन्न नहीं हुआ, उल्टा मुझे तो इतने दुख उठाने पड़े, टट्टू से हाथ धोना भी पड़ा। इस छोटी सी कहानी से हमें ये सीख मिलती है, लोगों को खुश करने से ज़्यादा हमें खुद को खुश करना चाहिए, हमारा ध्यान खुद को खुश करने में रहना चाहिए। Thank you.